हेलो एवरीवन, मैं हूं सुधा और आज मैं आपसे साथ शेयर करूंगी बेसन की एक डिफरेंट सब्जी की रेसिपी। हम लोग अक्सर अपने घर पर बेसन की सब्जी बनाते ही हैं, लेकिन ये वाली जो सब्ज़ी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसे नॉर्मली ऐसे बेसन की कतली भी कहते हैं, बेसन की कतली वाली सब्जी। तो मैं इसे इस तरह से स्क्वायर शेप में कट की हूँ और ये दिखने में ऐसा लग रहा है ना कि पनीर की सब्ज़ी है, ये बल्कि ये बेसन की सब्ज़ी है और जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा।
अगर आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ किचन में।
बेसन की ये डिफरेंट तरीके से सब्जी बनाने के लिए ना हम यहाँ पर ले लेंगे एक पतीला और उसके अंदर हमें डाल देना है एक कटोरी बेसन। इसके बाद मैं यहाँ पर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ले रही हूँ। इन्हें मैं कूट कर यूज़ करूँगी। आप चाहें ना तो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को आप मिक्सर में पीस के भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कूट के डालने से ना इसका स्वाद ना ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैं इन्हें ऐसे अच्छे से कूट ले रही हूँ। कूटने के बाद हम इन्हें यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे कूट कर मैं इसमें ऐड कर देती हूँ बेसन के अंदर। अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च डालने के बाद से हमें इसमें इसके अंदर डाल देना है तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर आधी छोटी चम्मच। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और हम इसके अंदर डाल देना है अपने स्वाद के अनुसार नमक। इसके बाद हम इन सारी चीज़ों को एक बार इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ना इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसके अंदर लम्स ना पड़े, गुठलियाँ ना पड़े, तो इसलिए इसमें अगर आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके मिक्स करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा स्मूथ एक बैटर रेडी हो जाएगा। तो आप इस तरह से पहले इन्हें अच्छे से बेसन को स्मूथ कर ले सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद से। इसके बाद आप इसके अंदर थोड़ा सा भर के पानी डाल दें। इनका जो घोल होगा ना इन्हें हम थोड़ा पतला तैयार करेंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कितनी पतली होनी चाहिए, एकदम पानी की तरह भी नहीं होनी चाहिए, फिर भी थोड़ी पतली होगी इसकी घोल। जैसे हम लोग कढ़ी वगैरह बनाते हैं ना तो कढ़ी का घोल तो कुछ ज़्यादा ही पतला होता है, उससे थोड़ा कम। ये देखिए कुछ इस तरह से इसका घोल होगा। तो इसका घोल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे रख देंगे एक पैन और पैन जैसे ही गर्म हो जाए अब गैस के फ्लेम को लो कर दे, इसके अंदर तेल डाल दे। तो मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं अपने घर पे आप यूज़ कर ले। इसके बाद इसमें हमें थोड़ा सा हींग और यहाँ पे थोड़ी सी जीरा डाल देनी है। जैसे ही फ़ौरन चटक जाएगा हम यहाँ पे इस बेसन के घोल को इस पैन के अंदर डाल देंगे इस तरह से। इसके बाद अब गैस के फ्लेम को यहाँ पे हाई कर दे। हाई फ्लेम पे जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा आप इसे चारों तरफ से ना इस तरह से राउंडली आप इन्हें मिक्स करते रहें। तो ये देखिए कुछ इस तरह से, तो हम इस तरह से राउंडली ना इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। उससे क्या होगा ना कि ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाएगा। जैसे ही थोड़ा सा थिक होने लगेगा, जैसे जैसे कुक होगा, आप गैस के फ्लेम को मीडियम हाई रखें। मीडियम हाई पर हम इन्हें अच्छी तरह से पका लेंगे, पूरा बेसन को अच्छे से चलाते हुए मिलाते हुए। तो ये बहुत ही अच्छा एकदम थिक कंसिस्टेंसी में ये तैयार हो जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। तो आप इस तरह से इन्हें मिक्स करके इतना थिक कर ले, पूरा ही हम अच्छे से एकदम थिक कर लेना है कुछ इस तरह से। अब गैस को ऑफ कर देते हैं। इसके बाद हम इन्हें क्या करेंगे ना, इस तरह का मैं एक कंटेनर का यूज़ कर रही हूँ जिसमें केक वगैरह बनाया जाता है या फिर ढोकला। तो आप चाहे तो इन्हें नॉर्मली एक थाली में भी आप इन्हें ऐसे फैला सकते हैं। मैं इस कंटेनर में फैला देती हूँ। कंटेनर में डालने से ना थोड़ी सी इसकी जो पीसेस है ना वो थोड़ी सी मोटी होंगी, तो वो आप अपना देख लीजिएगा। अगर आपको थोड़ी पतली पीसेस बनाने हैं तो आप इसे एक प्लेट में डालें। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, इस कंटेनर के अंदर इस तरह से मैं डाल रही हूँ। और पैन में ना बहुत ही ज़्यादा अभी भी इसके अंदर बेसन का जो घोल है ना ये लगा हुआ है, तो अपने हाथों में ना आप पानी का यूज़ करके ना सारी चीज़ों का अच्छे से यूज़ कर ले कुछ इस तरह से। ये देखिए मैं पूरा पैन में जितना भी लगा हुआ था ना सारी चीज़ों को अच्छे से यूज़ कर ली। और हाथों को थोड़ा भिगाकर इन्हें अच्छे से इस तरह से चिकना कर दे ऊपर का, ताकि ये दिखने में थोड़ा अच्छा लग सके। तो यहाँ पे मैं इन्हें अच्छे से सेट कर दी हूँ। सेट करने के बाद हम इन्हें फ्रिज में रख देंगे। तो जब तक ये ठंडा होकर अच्छी तरह से सेट हो जाएगा तब तक हम यहाँ पर इसके लिए जो मसाले ग्रेवी तैयार करनी है ना वो तैयारी कर लेते हैं। तो ग्रेवी तैयार करने के लिए मैं यहाँ पर प्याज ली हूँ, लहसुन ली हूँ और अदरक ली हूँ। इन्हें ना हमें इस तरह से एक ही साथ मैं इसका पेस्ट रेडी कर ले रही हूँ। ये देखिए, इससे बहुत आसानी होती है। इसके बाद यहाँ पर हम एक कढ़ाई के अंदर सरसों का तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद तेल को पहले अच्छे से कर लेते हैं गर्म। तेल यहाँ पे ऐड करने के बाद तेल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए आप गैस के फ्लेम को लो कर दें। लो फ्लेम पे यहाँ पे हमें फ़ोरन में डालना है जीरा, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता। इसके बाद जैसे ही फ़ोरन चटक जाए आप इसके अंदर डाल दें ये लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट। तो इन्हें एक साथ ही हम इसके अंदर पूरा डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ऑयल में और प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छी तरह से पका लेना है। तो इन्हें इस तरह से चलाते हुए मैं प्याज को पहले अच्छे से पका लेती हूँ। अभी भी यहाँ पे प्याज थोड़ा सा और पकेगी, प्याज का कलर थोड़ा और चेंज होगा। तो इन्हें इस तरह से चलाते हुए ये देखिए प्याज जो है ना बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अदरक लहसुन भी इसी के अंदर पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे सारे स्पाइसेस जो भी हम मसाले यूज़ करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे लगेगा हमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आप तीखा अपने हिसाब से डालें। इसके बाद यहाँ पे थोड़ी सब्ज़ी में ग्रेवी में अच्छी कलर आ सके उसके लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद इसमें मैं एकदम थोड़ी सी चुटकी भर यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाली हूँ और इसके अंदर मैं डाल दूँगी एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। जीरा और धनिया की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डालें, मैं दोनों की इक्वली डाली हूँ। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो ये सारे हमारे कॉमन मसाले हो गए और इसमें हमें डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद मिक्सर में जो प्याज पेस्ट करके रखे थे उसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें डाल देती हूँ ताकि जो मसाले हैं ना वो अच्छे से पक सके। तो इन्हें इस तरह से मिक्स कर लेंगे और मसालों में से तेल अलग होने तक हमें मसालों को अच्छे से पका लेना है। इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर लेते हैं ताकि मसाले जो है ना वो अच्छी तरह से पक सकें। तो यहाँ पे मसाले जब तक पक रहे हैं ना, ढक के पकाते हैं, तब तक आइए यहाँ पे देख लेते हैं कतली रेडी है या नहीं। तो ये देखिए, ये जो बेसन की कतली है ना ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुकी है, बहुत अच्छे से देखिए कितने अच्छे सेट हुई है ना। और इसके जो पीसेस है ना ये बहुत ही अच्छे मोटे मोटे होने वाले हैं, तो बिल्कुल भी टूटने का डर नहीं है ग्रेवी के अंदर जाने के बाद से। तो आप इनके पीसेस कट कर ले, आपको जैसे भी शेप पसंद हो आप इन्हें काट लें। मैं इन्हें ऐसे स्क्वायर शेप में काट दे रही हूँ और मोटे मोटे हैं तो यहाँ पे डायमंड शेप मुझे लगता नहीं हो पाएगा, इसलिए हम इन्हें स्क्वायर शेप में ही कट कर लेते हैं। ये देखिए, तो ये बहुत ही अच्छे से एकदम रेडी हो चुका है। अगर आप चाहें ना तो इसे फ्राई करके भी डाल सकते हैं ऑयल में अलग से ऐसे फ्राई करके, लेकिन मैं इन्हें फ्राई नहीं करूँगी, मैं इन्हें ऐसे डायरेक्टली ग्रेवी में ही यूज़ करने वाली हूँ। तो उन पीसेस को रख देते हैं। तब तक ये देखिए मसाले में से भी तेल अलग हो चुका है, मसाले भी यहाँ पे पक रहे हैं हमारे। अभी इसमें थोड़े से कुछ और इंग्रेडिएंट्स हैं जो इन्हें इसमें हमें ऐड करना है। तो मसाले पक जाए उसके बाद आप इसके अंदर कसूरी मेथी डाल दें अपने हाथों में ऐसे क्रश करके। इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे दही। तो मैं यहाँ पे एक छोटी कटोरी दही ले ली हूँ, जिन्हें अच्छे से स्मूथली हमें फेंट लेना है। और दही डालने से पहले आप गैस के फ्लेम को पूरी तरह से लो कर दें। लो फ्लेम पे ही आप इसके अंदर दही का इस्तेमाल करें। दही को डालने के बाद से आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें कुछ इस तरह से। अगर आपको दही फटने की डर रहती है तो आप गैस को ऑफ करके उसके बाद आप दही का इस्तेमाल करें। मैं यहाँ पे आप लो फ्लेम पे भी डालेंगे तो दही फटती नहीं है, बस आप इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद से हम इन्हें ढक के मसालों को अलग हो, मतलब तेल अलग होने तक मसालों से हम इन्हें अच्छे से और पका लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जो मसाले हैं ना ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ग्रेवी के लिए गर्म पानी। आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें, उससे क्या होती है ना, जो कड़ी होती है ना वो ख़राब नहीं होती है, उसका कलर भी एकदम बरकरार रहता है। तो आप इसके अंदर थोड़ा गर्म पानी का यूज़ करें ग्रेवी के लिए। मैं इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करती हूँ। इसके बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ढक के ग्रेवी को पहले अच्छे से पका लेंगे। ग्रेवी जैसे ही अच्छी तरह से इस तरह से पक जाएगी इसके बाद हम यहाँ पे ये बेसन के जो पीसेस हैं ना, उन्हें हम इसके अंदर एक एक करके डाल देंगे। अगर आप पीसेस को पतले रखते हैं तो आप ग्रेवी को थोड़ा सा और थिक कर ले, उसके बाद आप डालें, क्योंकि बेसन के जो पीसेस हैं ना उन्हें डालने के बाद से हमें ग्रेवी को ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो जो पीसेस हैं ना वो टूट सकते हैं। यहाँ पे मैं जो बेसन के पीसेस यूज़ किए ना वो थोड़े से मोटे हैं, तो इनका टूटने का बिल्कुल भी डर नहीं है। तो इन्हें मैं ऐसे अच्छे से चला लूँगी। इसके बाद 7-8 मिनट के लिए इन्हें अच्छे से पका लूँगी। यहाँ पे मैं धनिया पत्ता और हरी मिर्चों को काट के ली हूँ, तो यहाँ पे मैं फ़िलहाल पहले सिर्फ हरी मिर्चें डाल के इन्हें अच्छे से पका लेती हूँ कुछ इस तरह से। ये देखिए, तो आप यहाँ पे इसकी कड़ी देख लें, आपको कितनी थिक चाहिए, अभी थोड़ी सी पतली चाहिए। तो ये सब्जी एकदम से सेट हो चुकी है। अभी हम इसके अंदर ना थोड़ा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देते हैं और धनिया पत्ता डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं कुछ इस तरह से। और ये हमारी सुपर टेस्टी बेसन की जो सब्ज़ी है ना, ये बन के तैयार है। सच में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी।
तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल Sudha Kitchen Queen को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस रेसिपी को शेयर करना भी ना भूलें। Thanks for watching.